नमश्कार अर्थ प्रकाश टीवी देखने वालों का मैं एक बर फिर से स्वागत करती हूँ तो जिस तरीके से अभी नगर निगम चुनाव को लेकर मेर पत के उमिद्वार को लेकर चुनाव जारी है और कहीना कहीं सभी उमिद्वार अपना कैंपेंग चुनाव परचार कर रहे हैं तो उसको लेकर ही आज हमारे बीच मौदूद है आप आपको आदमी पार्टी जो है वो समर्तन दे रही है तो उसको लेकर आप क्या कहेंगे किस तरीके से उन्होंने आपको बोला कि हम आपको समर्तन दे रहे हैं उसको लेकर बुछ लिए ऐसा है मैं अजाद कंडिट के साब से उमिद्वार बना था मेरा जजबा देखके उन्होंने मेरे कर समर्तन दिया है और मुझे एक बहुत बड़ा प्लेट फार मिल गया है आने अले टैम के लिए तो अभी जो ये चुनाव प्रचार जारी हो चुका है केमपेंड चल रहा है तो अब किन मुद्व को लेकर लोगों के सामने अपना अपना कैमपेंड कर रहे और क्या क्या समय sent किया, पहले तो उनको साफ करूंगा यहां से, फिर अपने वादे, जो हैं, बहुत सारे वादे हैं, वो पूरे क्या, पूरे ही करूंगा, वादे नहीं करूंगा, पूरे कर के दाऊंगा. तो और कुछ थोड़ा सा अपने के बारे में बताएंगे किस तरीके से लोगों के बीच वे पहुच रहे हुए हैं। कियाना बना के रखें कि इसलिए मैं पब्लिक रैली में भी मैं विस्वास नहीं रखता। ये तो अपना चेहरा ही बताएगा। इसलिए मेरे मुद्दे बहुत हैं पहले तो जो बताया कि इनको साफ करना हैं। बाकि जो अगरवाल दरम के समाज के जो बने बैठे हैं अपने सर्वे सरवा इनको हटाना है मैंने जो रोज साला के परदान बने रोज सालों की उन्होंने हत्या कर दी असी रोज साला की और बने हुए हैं अपने मेर के कंडिये उनके मुझे जवाब चाहिए। तो और एक चीज में देख रहे हूं आपका चुनाची नहीं है रोड रोल मैं तो एक बिल्कुल सदारन आदमी पहली बार एलेक्सन लड़ रहा हूं कोई मेरे पास नेशनल पार्टी नहीं थी लेकिन मुझे अब भी लास्ट टाइम में समर्थन मिला है नेशनल पार्टी का लेकिन ना मैन पावर है फिर भी मैं उनको टकड़ दे रहा हूं तो जैसा कि आपने देखा कि बीना मैन बांके खुद में एक आतम शक्ति के साथ आज पदमगर्ग जी मेर पत के उमिद्वार के लिए आज चुनाओ केमपेंग जारी कर चुके हैं और मैदान में उचपूदर चुके हैं तो चलिए देखते हैं कि कितना हित में लोगों का गोट इनके हित में जाता है और कब बनते हैं या मेर पत की कुर्सी कैसे और कब हासिल करते हैं तो तब तक के लिए बने रहे हैं आज प्रकाश टीवी पर मैं शशी चौरसिया और कामरा मैन दीपक जोहान के साथ ताजा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अज प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें